स्वागत है आपका civil service YouTube चैनल में। सो गाइज, आज का हमारा जो टॉपिक है मस्ट इम्पॉर्टेंट ये सेगमेंट होने वाला है। एग्ज़ाम में जो भी न्यूज़पेपर मार्केट में एक अच्छा प्रभावी ऑफिशियल्स न्यूज़पेपर हैं जो कि एग्ज़ाम में अपना एक भूमिका निभाते हैं, उन हर एक पेपर में ये टॉपिक कवर हो चुका है। सो आई होप कि एग्ज़ाम में अपना एक बेहतर ये जगह बनाए। सो इसको देख लेते हैं कि चर्चा में क्यों जुड़ा हुआ है और इससे संभावित क्वेश्चंस कैसे बन सकते हैं और ये टॉपिक है क्या। ओके, सो जो भी हिस्ट्री पढ़ा है, जानता है, उसको lothal से परिचित होगा कि lothal स्थल क्या है। इसको सबसे पुरानी, दुनिया की सबसे पुरानी गोदी भी कहा जाता है। सो क्वेश्चन यहाँ से भी बन सकता है कि दुनिया की सबसे पुरानी गोदी कहाँ पर है, तो ऑप्शन में दो तीन नाम दे देगा, तो lothal को आप टिक लगाओगे कि lothal सही आंसर है। ओके, lothal आज के समय में गुजरात में स्थित है और lothal जो है वो साबरमती, साबरमती नदी के तट पर स्थित अवस्थिति इसकी है। सो देख लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गुजरात के lothal में राष्ट्रीय समुद्री विरा, विरासत परिसर नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स यानी एन एम एच सी स्थल के निर्माण की समीक्षा की है। सो ये कारण है कि ये चर्चा में बना हुआ है। ठीक है, सो ये lothal की ये अवस्थिति है। ठीक है, सो आप इसको प्लीज़ मैप से देख लेना, अदरवाइज़ आप अपनी, आपका जो भी सेलफोन होगा उसकी अवस्थिति देख लेना चार्ट में कि कहाँ पर है, और इसके इर्द गिर्द जो भी मस्ट इंपॉर्टेंट प्लेसेस होंगे उसको थोड़ा सा माइंड कर लेना। एग्जाम में आए ना आए, कंप्रिहेंसिव ऑल टाइम प्रिपरेशंस करना चाहिए, क्या पता कौन सा क्वेश्चंस कहाँ से क्लिक कर जाए। ओके, सो lothal सिंधु घाटी सभ्यता के सबसे दक्षिणी स्थलों में से एक था, जो कि गुजरात राज्य के भाल क्षेत्र में स्थित है। माना जाता है कि बंदरगाह शहर बाईस ईसा पूर्व में बनाया गया था। lothal प्राचीन काल में एक संपन्न व्यापार केंद्र था। यहाँ मोती और रत्नों और गहनों का व्यापार पश्चिम एशिया और अफ्रीका तक होता था। देखिए, जब भी हम आंसर राइटिंग करेंगे सो ऐसा नहीं कि आज के समय में हमारा जो इंटरनेशनल रिलेशंस है और जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है वो स्थापित हुआ है। ठीक है, ये सदियों पुरानी कहानी है कि हम बहुत पहले से, प्राचीन काल से हम व्यापार करते आ रहे हैं विदेशों से। ठीक है, जिसका कि एग्जाम्पल यहाँ पर व्याप्त है। सो यहाँ से भी सेगमेंट को आप उठा सकते हैं अपने क्वेश्चंस में वेटेज देने के लिए। आगे चलते हैं। गोवा में स्थित नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी ने इस पुरातात्विक स्थल पर समुद्री माइक्रो फासिल और नमक जिप्सम क्रिस्टल की खोज की है, जो यह दर्शाता है कि इस स्थल पर समुद्री जल भरा हुआ था और यह निश्चित रूप से एक डॉकयार्ड था। ठीक है, सो आपको ये भी कंफर्म हो चुका है आज के रिसर्च से कि यहाँ पर जो lothal के स्थान हैं, तटवर्ती जो क्षेत्र हैं, यहाँ पर प्राचीन समय में समुद्री जल का भराव था और उसका जो साक्ष्य है वह जिप्सम, ठीक है, नमक, जिप्सम के क्रिस्टल मिलने से यह स्थापित हो चुका है कि यहाँ पे जो पानी का जो कड़वाहट होता है और जो समुद्री जल होते हैं उनके अवशेष यहाँ पर व्याप्त हैं। ओके, lothal को अप्रैल 2014 में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित किया गया था और इसका आवेदन यूनेस्को यूनेस्को की अस्थायी सूची में लंबित है। सो यहाँ पर यूनेस्को की बात है तो हम थोड़ा सा यूनेस्को के बारे में देख लेते हैं कि क्या है। सो सोलह नवंबर सोलह नवंबर 1945 को इसका स्थापना हुआ था और इसका जो मुख्यालय है वह है पेरिस। इसका मुख्यालय पेरिस में है। ओके, समुद्री राष्ट्रीय विरासत परिसर यानी एन एम एच सी क्या है? राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर परियोजना की शुरुआत मार्च 2022 में हुई थी। इस परिसर में lothal की लघु प्रतिकृति जैसी कई नवीन विशेषताएं होंगी, जिसमें इमर्सिव तकनीकी के माध्यम से हड़प्पा वास्तुकला और जीवन शैली को फिर से दर्शाया जाएगा। इसके अलावा चार theme park, memorial theme park, maritime and navy theme park, climate theme park और adventure and amusement theme park होंगे। सो ये मस्ट इंपॉर्टेंट ये पैरा है, प्लीज़ आप इसको कहीं पे नोट डाउन प्लीज़ कर लेना। ओके, इसमें दुनिया का सबसे ऊंचा लाइट हाउस संग्रहालय बनाया है, बनाया जाएगा। सो ये तो पक्का है कि वनडे एग्ज़ाम हो या बड़े एग्ज़ाम में भी ये चीज़ें वन लाइन में पूछा जा सकता है, थोड़ा सा कन्फ्यूज़न वहाँ पे क्रिएट करके रचनाएं की जाएंगी पैसेज का। सो प्लीज़ आप ये कहीं पे नोट कर लेना कि इसमें दुनिया का सबसे ऊंचा लाइट हाउस संग्रहालय बनाया जाएगा, जिसमें हड़प्पा काल से लेकर आज तक भारत की समुद्री विरासत को उजागर करने वाली चौदह दीर्घाएँ होंगी और साथ ही भारतीय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की विविध समुद्री विरासत को प्रदर्शित करने वाला एक अपतटीय राज मंडप भी होगा। सो आने वाले समय में जो आने वाला टाइमिंग है एग्ज़ाम का, वहाँ के लिए काफ़ी प्रभावी सेगमेंट है। और जितना हम बारीकी से देखते हैं ना किसी भी न्यूज़ को, करंट को, जो पेपर जो लोग बनाते हैं ना वो हमसे बारीकी से चीज़ों को एनालिसिस करते हैं। यही कारण है कि क्वेश्चन तो हम पढ़े होते हैं, उस सेगमेंट से भी परिचित होते हैं, लेकिन वहाँ तक नहीं पहुँच पाए होते हैं जो कि हमें पेपर बनाकर पेपर बनाने वाला हमसे पूछना चाहता है। तो ऐसा नहीं कि कोई बता रहा है, कोई पढ़ा रहा है तो वो बातें पूरा करा दिया। आपको मैंने टॉपिक बता दिया ना, अब आपका फ़र्ज बनता है कि आप इससे जुड़े किताब से, नेट से थोड़ा सा रिसर्च कर लो।
कि हो सकता है कुछ और आपको नई बातें मिले। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर कोई आपको यहाँ पे नई बातें मिलती हैं तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में उसको मेंशन करिए वीडियो के नीचे, मैं उसको पिन करूँगा ताकि उसको और लोग देखें और वो जानकारी और बढ़ती जाए। So thank you so much for watching. अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ जुड़े रहिए और इसका एक शॉर्ट नोट्स बनाइए। Thank you so much for watching.